हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Chaliye Jante hai india में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। और आज मैं लाया हूं Jeevan Saral पॉलिसी का एक प्रूफ, जिसमें मैं दिखाऊंगा आपको कि किस तरीके से मैच्योरिटी मिल रही है। और दोस्तों बात करूंगा अगर किसी शख्स को पैसों की ज़रूरत है और पॉलिसी आठ साल के आसपास चल चुकी है तो किस तरीके से आप इसको हैंडल कर सकते हैं और अ, अपनी मैच्योरिटी भी दस साल के बाद ले सकते हैं। यही एक एग्जाम्पल मैं देने आया हूं इस वीडियो में कि अगर आपकी पॉलिसी आठ साल के करीब चल चुकी है या सात साल चल चुकी है या नौ साल चल चुकी है तो आपको अगर पैसों की ज़रूरत है तो जाते ही उसको सरेंडर ना कराएं, क्योंकि इससे आपको लाखों रुपए का नुकसान हो सकता है। जैसा कि एक, अ, शख्स ने मुझसे कमेंट करके पूछा था कि मेरी पॉलिसी को लगभग, अ, आठ साल से ज़्यादा हो गए हैं पॉलिसी भरते हुए, पीछे लॉकडाउन में उनको पैसों की ज़रूरत पड़ चुकी थी, तो उन्होंने सोचा था कि पॉलिसी को सरेंडर करा दूं। तो उन्होंने मुझसे राय मांगी थी, तो मैंने उनको राय ये दी थी कि आप पॉलिसी पर लोन ले लीजिए, लोन का जो इंटरेस्ट होगा वो लगभग आपका डेढ़ साल या दो साल जो बचा है उसमें आपको बीस हज़ार से ज़्यादा आपका इंटरेस्ट नहीं बैठेगा। पॉलिसी की प्रीमियम आप कंटिन्यू रखिएगा और आपको एक अच्छा अमाउंट मिल जाएगा लोन के रूप में, और उसके बाद मैच्योरिटी पर भी आपको पैसा मिलेगा। तो इस तरीके से उन्होंने लगभग एक सवा लाख रुपए के आसपास आज, अ, इस महीने प्राप्त किए हैं और उनको इतना बड़ा लॉस होने से बचा लिया है, यानी एक लाख रुपए के आसपास उनको लॉस हो जाता अगर वो पॉलिसी को सरेंडर पिछले दो साल पहले यानी लॉकडाउन के दौरान कर देते तो। ये है दोस्तों प्रूफ, और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से इन्होंने पॉलिसी पर लोन लेकर के अपनी पॉलिसी को कंटिन्यू रखा और बाद में दस साल पूरे होने पर पॉलिसी को सरेंडर करके एक लाख रुपए का मुनाफा ले लिया। तो दोस्तों किस तरीके से है मैं आपको इसकी फोटो स्क्रीन पर दिखा देता हूं। तो दोस्तों आपने स्क्रीन पर फोटो देख ली होगी। प्रीमियम जो है दोस्तों छह हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये का क्वार्टरली है, यानी इनकी जो पॉलिसी है वो लगभग पाँच लाख रुपए के सम एश्योर्ड की थी। और बात करें इन्होंने ये पॉलिसी दिसंबर महीने के दो हज़ार ग्यारह यानी आज से दस साल पहले पॉलिसी को लिया था। तो दोस्तों इनको आठ साल कंप्लीट हो गए थे, आठ या साढ़े आठ साल के आसपास, और इनको लगभग सरेंडर में एक लाख अस्सी हज़ार रुपये मिल रहे थे। तो दोस्तों इन्होंने सोचा था कि मैं सरेंडर करा दूं पॉलिसी को, लेकिन मैंने इनको जो राय दी वो दी कि आप इसमें लोन ले लीजिए और पॉलिसी को दो साल और कंटिन्यू करिए, यानी आप लगभग डेढ़ दो साल जो प्रीमियम बचा है लगभग आपका, अ, छत्तीस या चालीस हज़ार रुपये आप वो पे कर दीजिए और बीस हज़ार रुपये के आसपास आप देख सकते हैं कि एक लाख इकसठ हज़ार रुपये इनको लोन मिला था। दो हज़ार बीस या उन्नीस के आसपास इन्होंने लोन लिया था, अप्लाई किया था, तो उनको लोन मिल गया था एक लाख इकसठ हज़ार रुपये। और जो ये सरेंडर कराने जा रहे थे पॉलिसी को, तो लगभग एक लाख अस्सी हज़ार ही इनको मिल रहा था, यानी जितना इन्होंने पैसा जमा किया था उससे भी थोड़ा कम। तो दोस्तों इन्होंने पॉलिसी को कंटिन्यू किया मेरी बात मान करके, और अब आप देख सकते हैं लगभग बीस हज़ार चार सौ सत्तर रुपये इन्होंने अपने लोन के इंटरेस्ट को पे किया। बाकी जो डेढ़ साल या दो साल की प्रीमियम थी वो उन्होंने पे करी, और लास्ट में जो डिडक्शन हुआ वो लगभग एक लाख इक्यासी हज़ार चार सौ अठहत्तर रुपये, यानी एक इकसठ इनका लोन और बीस हज़ार चार सौ अठहत्तर रुपये इनका इंटरेस्ट। और अगर अब आप देखते हैं दस साल के बाद तो एक लाख तीस हज़ार अड़तीस हज़ार रुपये, एक लाख अड़तीस हज़ार पाँच सौ पैंतालीस रुपये इन्होंने ले लिए, यानी बीस हज़ार रुपये इन्होंने दे दिया इंटरेस्ट का, और लगभग तीस से पैंतीस हज़ार रुपये जो भी इनकी प्रीमियम थी डेढ़ या दो साल की वो उन्होंने पे की। तो लगभग लगभग दोस्तों इनको लाख रुपए के आसपास की बचत हो गई इनकी, यानी प्रॉफिट हो गया। अगर लेकिन ये डेढ़ या दो साल पहले ही सरेंडर कर देते पॉलिसी तो इनको लगभग एक लाख अस्सी हज़ार से ज़्यादा नहीं मिल पाता। तो दोस्तों मेरा एक मानना है कि अगर आपने आठ या नौ साल या सात साल पॉलिसी चला लिया है, पैसों की अगर आपको ज़रूरत है तो इस पॉलिसी को सरेंडर बिल्कुल ना करें। दस साल इसको कंप्लीट चलाएं, उसके बाद ही पॉलिसी को सरेंडर करें। अगर आपने लोन ले भी लिया है तो भी इंटरेस्ट वगैरह काट के एलआईसी आपको मैच्योरिटी अमाउंट देगी और प्रीमियम आप उस पर कंटिन्यू रखें। तो दोस्तों ये वीडियो आपकी नॉलेज के लिए थी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा। और दोस्तों जिनकी उम्र 50 से ऊपर है इस पॉलिसी में लेते समय, तो दोस्तों पॉलिसी लेते समय 50 से ऊपर रही है तो उनको लॉस होगा, मैं अपनी हर वीडियो में बोलता हूं। लेकिन अगर आपकी एज कम है, आपने उस समय ये प्लान जब लिया तो आपकी एज अगर कम रही है तो ये प्रॉफिटेबल प्लान है आपके लिए, तो इसको कंटिन्यू भी रख सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। जय हिंद, जय भारत।